Hi friends, मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं फ्रेंड्स कि अगर आपको इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर Add reminder का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, सो फ्रेंड्स इस ऑप्शन को आप कैसे ला सकते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इंस्टाग्राम ऐप ओपन करना है। अगर आपने यहाँ से आपको Add reminder का ऑप्शन नहीं मिल रहा है फ्रेंड्स, तो यहाँ से आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेके आपको यहाँ से बैक आ जाना है। एंड जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ से बैक आ जाते हैं फ्रेंड्स, तो अब आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ऐप ओपन कर लेना है। और जैसे ही आप प्ले स्टोर ऐप ओपन करते हैं, सर्च बार में इंस्टाग्राम सर्च करना है। एंड यहाँ पर आपको अब इंस्टाग्राम अगर अपडेट बता रहा है तो इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। अगर इंस्टाग्राम को अपडेट करने के बाद इसको बीटा वर्जन में ज्वाइन करना है, सो आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम पे क्लिक करना है एंड नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करती हैं यहाँ पर you are a beta tester लिखा हुआ है, नीचे की ओर लीव एंड लर्न मोर का ऑप्शन आ रहा है फ्रेंड्स। अगर आपने ज्वाइनिंग नहीं कर रखा है इंस्टाग्राम बीटा वर्जन में, सो यहाँ पर आपको लीव का ऑप्शन मिल रहा है। इसके जगह आपको ज्वाइनिंग का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है और इंस्टाग्राम बीटा वर्जन में ज्वाइन हो जाएगा। कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इतना करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको बैक आना है। एंड जैसे ही आप यहाँ से बैक आ जाते हैं फ्रेंड्स, अब आपको क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर आ जाना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर आ जाते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ऐप मैनेजर का ऑप्शन शो शो होगा, या फिर आपके मोबाइल में ऐप्स एप्लीकेशन या ऐप मैनेज के नेम से भी आपको शो हो सकता है। जिस भी नेम से उस पर आपको क्लिक करना है। मेरे मोबाइल में ऐप मैनेजर नेम से इस पर मैं क्लिक कर देती हूँ। आपको आपके मोबाइल में जिस भी नेम से उस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं, आपके मोबाइल में जो भी एप्लीकेशन है सब आपको यहाँ से शो हो जाएगी फ्रेंड्स। सो उनमें से आपको इंस्टाग्राम पे क्लिक करना है एंड यहाँ स्टोरेज का ऑप्शन शो होगा, स्टोरेज पे क्लिक करना है एंड यहाँ से ओनली आपको क्लियर कैच कर लेना है। क्लियर कैच करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स अब आपको इंस्टाग्राम के अंदर ओपन करना है और देख लेना है आपको Add reminder का ऑप्शन मिला है या नहीं फीड पोस्ट के अंदर। अगर फिर भी नहीं मिलता है फ्रेंड्स तो लास्ट स्टेप मैं आपको बता देती हूँ आपको क्या करना होगा। आपको अपनी प्रोफाइल आइकन के अंदर जाना है, आइकन के अंदर एंड थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग में क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग में क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन शो होते हैं। सो आपको हेल्प पे क्लिक करना है एंड ऊपर की ओर फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद अगेन आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको गैलरी पे क्लिक करना है और जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था उस पर क्लिक करके ऐसे टैप करके और यहाँ पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद है फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ से इससे इससे रिलेटेड इशू लिखना है, वो मैं बता देती हूँ आपको क्या लिखना होगा। आपको लिख देना है hi Instagram team, my Instagram feed post add reminder option not showing, so please provide me this option, thank you. इतना लिखने के बाद है फ्रेंड्स, अब आपको ऊपर की ओर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, send report and don't send report. So आपको सेंड रिपोर्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप सेंड रिपोर्ट पर क्लिक कर देते हैं फ्रेंड्स, ये रिपोर्ट फेसबुक टीम के पास, सॉरी इंस्टाग्राम टीम के पास चली जाएगी और वो कुछ ही टाइम के अंदर वन या टू डेज़ के अंदर या फिर ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर ही फ्रेंड्स आपको वो ऑप्शन इंस्टाग्राम फीड के अंदर प्रोवाइड हो जाएगा। सो इस तरीके से फ्रेंड्स आप ऐड रिमाइंडर्स का ऑप्शन ला सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching in this video.